सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने कार का इंश्योरेंस कैसे मात्र तीन हज़ार रुपया में घर बैठे करवा सकते हो। ऑनलाइन आपको इंश्योरेंस करने का प्रोसेस बताएंगे। सो प्लीज़ वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So online insurance करवाना बहुत ही सिंपल है। इसके लिए हम लोग एक ब्रांड का हेल्प लेंगे जिसका नाम है एको। देखो, बहुत सारे लोग इस ब्रांड के बारे में पहली बार सुन रहे होंगे और सबसे पहली बात, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। इस ब्रांड ने मुझे कोई भी पैसे नहीं दिए इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए। पर्सनली लेवल पे मैंने बहुत सारे ब्रांड से कंपेरिजन किया तो इस ब्रांड का कॉस्ट जो है मुझे सही लगा। बाकी आपकी मर्जी, जहां से भी आप करवा सकते हो, आईसीआईसीआई लंबार्ड हो गया, बजाज हो गया, कहीं से भी आप करवा सकते हो, बाकी आपके ऊपर रहेगा। लेकिन फिर भी मैं इसलिए इस वेबसाइट के बारे में बात कर रहा हूँ क्योंकि हाल ही मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि मैंने एको से अपने बाइक का इंश्योरेंस भी किया था, बहुत ही सही रहा, बहुत ही अच्छा मुझे उसमें रिस्पॉन्स भी देखने को मिला है। तो इसलिए मैं आपको एको कार के बारे में भी इस बार बात कर रहा हूँ कि आप अपने कार का इंश्योरेंस इस ब्रांड के साथ करवा सकते हो। ठीक है, इस ब्रांड का आपको इंश्योरेंस बहुत ही बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ होता है। अमेजन हो गया, ओयो हो गया, जोमेटो हो गया, सब में आपको इस ब्रांड का इंश्योरेंस देखने को मिलेगा। तो टोटली ये ट्रस्टवर्दी है, कोई भी यहाँ पे दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे लिंक दिया हूँ, उसमें आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके के इंटरफेस में आएंगे, जहाँ पे आपको सबसे पहले अपने कार का नंबर यहाँ पे फिलअप करना है। जैसे आप यहाँ पे नंबर फिलअप करेंगे उसके बाद गेट कोट्स में यहाँ पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे हमने कार का नंबर फिलअप कर दिया, गेट कोट्स में यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसा आप क्लिक करते हैं तो आपके कार के डिटेल्स को यहाँ पे फैच किया जाता है, जिसमें आपका सारा डिटेल्स ऑटोमेटिक यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे हमारा मारुति बलेनो है, जिसका जो भी रजिस्ट्रेशन डेट है सारा कुछ यहाँ पे शो किया जा रहा है। अब यहाँ पे आपसे कुछ बेसिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें आपको बताना होगा कि आपका पॉलिसी एक्सपायर हो चुका है, तो अगर एक्सपायर हो गया होगा तो आप वहां पे डेट फिलअप करेंगे, मतलब जिस भी दिन एक्सपायर होने वाला होगा वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो हमारा पॉलिसी 9 तारीख को एक्सपायर हो चुका है, तो यहाँ पे 9 अक्टूबर में सेलेक्ट करने वाला हूँ। उसके बाद आपको बताना होगा कि आपका गाड़ी सीएनजी के साथ है, अगर होगा सीएनजी तो यस पे क्लिक करना है, नहीं तो पेट्रोल और डीजल होगा तो आपको जस्ट नो पे क्लिक करना है। आपका यहाँ पे पिन कोड ऑटोमेटिक फिलअप होगा। आपको यहाँ पे अपना फोन का नंबर डालना है, कोई भी फोन नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं, और जस्ट व्यू प्लान्स में क्लिक करेंगे। जैसा व्यू प्लान्स में क्लिक करेंगे आपके सामने सारा डिटेल्स खुल करके आ जाएगा कि अगर आप थर्ड पार्टी लेना चाहते हैं उस पर क्या कॉस्ट लगेगा, कॉम्प्रीहेंसिव लेना चाहते हैं, जीरो डेप्थ के साथ लेना चाहते हैं, तो सारे यहाँ पे डिटेल्स खुल करके आ जाता है। मैं अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। सबसे पहले ऊपर में बताया जाता है आपके गाड़ी का डिटेल्स, आपके गाड़ी का नंबर हो गया, रजिस्ट्रेशन डेट हो गया, पॉलिसी एक्सपायर्ड है, जो भी है ऊपर में बताया जाएगा। उसके बाद होता है select IDV value. IDV value का मतलब ये होता है कि अगर आपको इंश्योरेंस क्लेम करना है तो कितने रुपए तक का इंश्योरेंस क्लेम आप जो है कंपनी से लेना चाहते हैं वो यहाँ पे आईडीवी वैल्यू आपको बताना होगा। अगर आप चाहते हो कि आपको ज़्यादा पैसा यहाँ पे चाहिए इंश्योरेंस क्लेम के समय तो आप इसे स्लाइटली अप कर सकते हो, इस बेसिस पे आपका यहाँ पे कॉस्ट भी इंक्रीज हो जाएगा। तो एक मिनिमम आप अपना सेलेक्ट कर लो 3 लाख समथिंग, जो भी अपना देख लेना कि आपको कितना रुपया चाहिए इंश्योरेंस क्लेम करते समय इंश्योरेंस कंपनी से, तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जितना ज़्यादा कम होगा उतना कम आपको इंश्योरेंस का यहाँ पे पैसा भी देना पड़ेगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे तीन तरीके के प्लान बताए गए हैं।
सबसे पहले है कॉम्प्रीहेंसिव प्लान, जिसमें क्या है कि आपको फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस मिल जाएगा, जिसमें जीरो डेप्थ कवर नहीं होता है। इसका कॉस्ट है पाँच हज़ार बीस रुपया, जिसमें आपको जीएसटी अलग से देना होगा, जिसमें आप सी डिटेल्स में देख सकते हैं एक्सीडेंटल कवर हो जाएगा, फायर कवर हो जाएगा, थेफ्ट कवर हो जाएगा, क्लाइमेटाइज कवर हो जाएगा, थर्ड पार्टी लॉसेस कवर हो जाता है, कंज्यूमेबल्स कवर हो जाता है। और क्या कवर नहीं होता है, नॉन एक्सीडेंटल डैमेज, यानी कि एक्सीडेंट अगर नहीं हुआ तो वो कवर नहीं होगा। Commercial use of the car, अगर आप अपने कार को कमर्शियल यूज करते हैं तो वो कवर नहीं होगा। प्री एग्जिस्टिंग डैमेज, यानी कि पहले से कोई डैमेज हो वो कवर नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है। Normal wear and tear of tyres, tyre में कुछ टेयर वगैरह हो जाता है तो वो सब कवर नहीं होगा। तो ये आप डिटेल्स में आकर के पढ़ सकते हैं। तो ये हमारा सबसे पहला प्लान है कॉम्प्रीहेंसिव प्लान, जिसमें फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस होता है, जिसमें जीरो डेप्थ नहीं होता है। पांच हजार बीस रुपया प्लस जीएसटी में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा comprehensive plus zero depth. Zero depth में क्या होता है ना कि बम्पर टू बम्पर इसमें कवर होता है, यानी कि कुछ भी हो जाए गाड़ी में आपको ये बम्पर टू बम्पर में सारा यहाँ पे क्लेम प्रोसेस में मिल जाएगा। जीरो डेप्थ का कॉस्ट है सात हजार सात सौ चालीस रुपया प्लस जीएसटी, ठीक है। आप कहीं भी कंपेयर करके देखना, मुझे मैं इस ब्रांड को इसलिए यहाँ पे प्रमोट कर रहा हूँ, इसलिए इसके ऊपर बात कर रहा हूँ ना, क्योंकि बहुत सारे प्लेटफॉर्म मैंने देखा बहुत ही हाई चार्ज किए जा रहे हैं, एकदम सेम जो है तेरह हजार चौदह हजार इस तरीके से मेरे से लिया जा रहा है, लेकिन इस कंपनी में स्लाइटली मुझे रेट थोड़े कम देखने को मिले, that's why मैं इस बार इस ब्रांड के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो जीरो डेप्थ में आपका बम्पर टू बम्पर कवर हो जाएगा, डेप्रिसिएशन कार पार्ट जो है इंपैक्ट हो गया वो सब कवर हो जाएगा, और आपका थर्ड पार्टी तो ऑब्वियस सी बात इसमें रहेगा ही। तो कॉम्प्रीहेंसिव प्लस जीरो डेप्थ में आपको सात हजार सात सौ चालीस रुपये समथिंग प्लस जीएसटी यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। एक साल की यहाँ पे बात हो रही है। उसके बाद हमारा आता है थर्ड पार्टी, यानी कि अगर आपको सिर्फ चालान से बचना है तो आप जो है थर्ड पार्टी ले सकते हैं। इसमें आपका कोई भी इंश्योरेंस नहीं होता है कार का, आपका जो भी डैमेज होगा वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, आपको यहाँ पे खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो थर्ड पार्टी में आप जो है चालान से बच सकते हैं। और थर्ड पार्टी में क्या होता है, ये गवर्नमेंट का रूल है, आपको थर्ड पार्टी करवाना ही होगा तभी आप गाड़ी को रोड में लेकर के जा सकते हैं, नहीं तो आपसे बहुत ही हाई यहाँ पे फाइन लिया जा सकता है। तो थर्ड पार्टी में यहाँ पे तीन हजार चार सौ सोलह रुपया प्लस जीएसटी देना पड़ेगा, जिसमें सिर्फ थर्ड पार्टी कवर होगा, कोई भी आपका कार का डैमेज कवर नहीं होता है। तो इस तरीके से तीन तरीके के प्लान है, आपको जो भी सही लगता है आप कहीं से भी कंपेयर वगैरह कर लीजिए, जहां से आपको रेट सही लगेगा वहां से आप ले सकते हैं, कोई भी आपको जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी सिर्फ थर्ड पार्टी करके दिखाने वाला, वाला हूं, क्योंकि प्रोसेस थोड़ा सा सिंपल होगा, क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिव प्लस जीरो डेप्थ में आपको फोटो क्लिक करके अपलोड करना होता है, थोड़ा सा अप्रूवल प्रोसेस होता है, जो कि बहुत ही सिंपल सा है, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं थर्ड पार्टी लेकर के दिखा रहा हूँ, ठीक है, लाइव प्रोसेस करके दिखाता हूँ। तो जो जस्ट मैं यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करूंगा थर्ड पार्टी पे, जैसा आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे कुछ एडिशनल आता है, तो ये सब एडिशनल लेने की कोई जरूरत नहीं है, फालतू में ये सब बताए जाते हैं। जस्ट आपको बाय now में क्लिक करना है। जैसा बाय now में क्लिक करेंगे आपको कुछ बेसिक सा डिटेल फिलअप करना होगा, फुल नेम बताना होगा, फुल नेम आपको वही डालना है जो आपके कार में रजिस्ट्रेशन में दिया गया है। उसके बाद ईमेल एड्रेस हो गया, मोबाइल फोन नंबर हो गया, कार का नंबर ऑलरेडी फिलअप है, प्रीवियस इंश्योर बताना होगा, प्रीवियस आपका इंश्योरेंस कौन से ब्रांड के साथ चल रहा था। उसके बाद आपको फिर कंटिन्यू में क्लिक करना है। सो यहाँ पे मैंने सारे डिटेल्स फिलअप कर दिया, जस्ट मैं कंटिन्यू में क्लिक करूंगा। जैसा आप कंटिन्यू में क्लिक करते हैं आपके मोबाइल फोन नंबर में एक ओटीपी आएगा, उसे फिलअप करके वेरीफाई में क्लिक करना है। तो ओटीपी मैंने फिलअप कर दिया, जस्ट वेरीफाई में क्लिक करेंगे। जैसा वेरीफाई में क्लिक करते हैं एक समरी आ जाएगा, ठीक है। समरी को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें सारे डिटेल्स फिलअप होंगे। जैसे कार ओनर डिटेल्स है, आपका नाम हो गया, कार का डिटेल्स हो गया, कार कौन से मॉडल का है, पेट्रोल है, डीजल है, जो भी आपके मॉडल नंबर है सारा यहाँ पे इंक्लूड होगा।
आप कौन सा इंश्योरेंस ले रहे हैं? आप ले रहे हैं थर्ड पार्टी इंश्योरेंस, जिसमें तीन हज़ार चार सौ सोलह रुपया पे करना है। जीएसटी के साथ हो जाता है चार हज़ार इकतीस रुपया, ठीक है। तो चार हज़ार इकतीस रुपये में आपको पड़ेगा। तो जस्ट आपको यहाँ पे पे नाउ में क्लिक करना होगा। जैसा आप पे नाउ में क्लिक करते हैं, कोई भी एक पेमेंट मेथड के जरिए PhonePe, Google Pay, credit card, debit card, सारा ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, कहीं से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जस्ट मैं पेमेंट कर लूँगा। तो यहाँ पे हमने पेमेंट सक्सेसफुल कर दिया है। जैसा आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है, यहाँ पे आपका सारा समरी आ जाएगा कि आपने जो इंश्योरेंस करवाया है उसके क्या डिटेल्स है। और सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, ऑब्वियस सी बात है, आपको फिजिकल सर्टिफिकेट चाहिए होगा ताकि आप जो है फिजिकल कहीं पर दिखा पाए। तो जस्ट आपको यहाँ पे फर्स्ट में ही डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। जस्ट आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड करना है और ये रहा आपका सर्टिफिकेट, जिसमें क्लियरली मेंशन्ड है इंश्योरेंस आपका कब स्टार्ट हो रहा है, कब तक ये चलेगा, कितने अमाउंट का है, थर्ड पार्टी का है, सारा यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप इसे प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और इस प्रिंट आउट को जहां आपको जरूरत हो वो आप दिखा देंगे तो आपका सारा काम यहाँ से हो जाना है, ठीक है। और बाकी फर्दर सारे चीज़ों को ट्रैक करने के लिए आप एको ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप में आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। आपको अगर क्लेम करना है तो बगल में ही क्लेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस तरीके से आप क्लेम कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यही रहती है कि देखो ऑनलाइन अगर हमने इंश्योरेंस करवाया है तो क्लेम में क्या दिक्कत आएगा, परेशानी आएगा, उसके ऊपर यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली बात, ये सारे ऑनलाइन कंपनीज है तो इनका सारा जो है चीज ऑनलाइन हो जाता है और ऑनलाइन होने से जो है ना काफी फास्ट इसमें काम होगा। जैसे कि अगर आपको इंश्योरेंस क्लेम करना है तो इनके दो ऑप्शन है, आप इनके मोबाइल फोन नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इंस्टेंट आपको वहां से क्वेरी लिया जाएगा कि आपका कोई कौन सा एड्रेस है और डायरेक्टली जो है एग्जीक्यूटिव विजिट करेंगे और डेफिनेटली जो भी उसका आईडीवी वैल्यू बनेगा तुरंत ही इंस्टेंट यहाँ पे काम कर देते हैं। तो इस तरीके से आपका क्लेम का भी प्रोसेस हो जाएगा, तो क्लेम में भी कोई दिक्कत यहाँ पे डेफिनेटली नहीं आने वाली है। बाकी ये एरिया टू एरिया डिपेंड करता है, सर्विस थोड़ा सा डिले भी हो सकता है, लेकिन क्लेम रेशियो बिल्कुल सही है। मैं डेफिनेटली पर्सनल लेवल पे भी चेक कर चुका हूँ, कोई भी यहाँ पे दिक्कत डेफिनेटली नहीं होने वाला है। सिंपल सा आपको बस एक कॉल घुमाना है, सिर्फ इनके टोल फ्री नंबर में कॉल घुमाना है, वो आपसे बस पॉलिसी नंबर पूछेंगे जो आपके यहाँ पे पेपर में शो किया जाता है, या आपके रजिस्टर्ड नंबर से भी ये सारे डिटेल्स को निकाल लेंगे और उस बेसिस पे जो भी आपका क्लेम होगा वो यहाँ पे कर दिया जाएगा, ठीक है। और हमने एको बाइक के ऊपर भी वीडियो बना रखा है कि बाइक का आप इंश्योरेंस कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे वो वीडियो है, क्लिक करके इस वीडियो को भी आप चेकआउट कर पाएंगे, ठीक है। सो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए JAI HIND, ¦¦ JAI BHARAT.